टर्बन तड़का दुरा जी हां आपका फीवरिट चोड टर्बन तड़का और मैं आपका प्यारा होस अरपाल सिंग्सो की स्वागत है सभी का यहां पर बन रहा है चट पटे आलू चाड़ हाहाँ, सबसे पहले यह जो मैंने तेल रखा फ्राइ करने के लिए यहां पर यह लिजिए, इसको on कर लेते हैं, शाथ ही साथ यह घूबज पील करके रखे हैं, इनको cubes में काटना है ठीक है यह लिजिए, यह cubes काट लिए, मोटे मोटे यह ध्यानमें रखें, आलू चोटे हैं, तो मोटे cubes काटेंगे इस तरह से, बहुत ज़दा 1,2,3,4, नहीं कम ठीक है इतने बड़े-बड़े क्यूब्स काटने अब मैं ये बाकी वाले क्यूब्स भी काट लेता हूँ यहां पर ये लिजिए बाकी आलूओं को काट लिया चाट बना रहे हैं तो पढ़ियासी चट्मी और ये चट्मी इतनी मज़िदार पूछिए मत सिंपल ये लिजिए ये शुरू कर दिया हमने दूसरा रेंज यहां पर शकर एक कप शकर फेर सारी चट्मी बनाएं कभी भी यूज़ कर सकते हैं ये लिजिए ये एक कप शकर इस शकर में पानी लगभग देड़ का पानी ये आपने डाल लिया यहां तेल आहा एक आलू डाल कि मैं चेक कर लेता हूं जितना मुझे चाहिए उतना गरम हो गया तो थोड़े थोड़े करके आलू डालेंगे क्योंकि इसका एक टैफ है वो जानना बहुत जरूरी यह लिजिए जब तक यह आदे फ्राई होते हैं ध्यान थोड़ा सा अटा के यह चटनी पे ध्यान यह लालू बाद में बाकी मसाले मिलाएंगे के बहुत ही मज़ेदार चटनी है यह आलू वह क्या हाल है ओ बहुत ही बढ़िया यह लिजिए अब शक्कर जो है यह गल गई फूरी अब इसमें कुछ बढ़िया बढ़िया चीजें पहले आमचूर पाउडर यह लिजिए दो अमचूर पाउडर यह लिजिए यह लिजिए यह लिजिए अमचूर पाउडर इसके साथ साथ कश्मीरी चिली पाउडर जो लाल मेर छे वो कश्मीरी चिली पाउडर होना ची एक बड़ा चमच यह लिजिए वो भी डाल दिया जीरा पाउडर एक छोटा चमच जीरा पाउ चमच यह डाल दिया इसके साथ साथ सोंफ का पाउड है एक छोटा चमच यह डाल दिया और पुजी एनरजी इसमें डालेंगे चटनी में जी हाँ नमक जो है इसमें डालेंगे तो आएए पास आईए नाचेंगे दोनों मिलके आगे चलिए यह लीजिए नमक शमक शमक डाल देते हैं नमक शमक नमक डल गया और ये सारी चीजें डलने के बाद ये देखिए रंगत देखिए इस चत्नी की क्या बात है यदि आपको लगे कि कहीं गुट्लियां सी बन गई है तो टेंशन ना लें विस्क चला लें सारी गुट्लियां गायब ये लिए अब आलू जो है लगभग लगभग ब्राउन हो गया है इनको मैं निकाल लेता हूं इसमें ये लीजिए इसमें निकाल लिया और तेल को चालू रखेंगे गरम होने देंगे और बढ़िया तरीके से यूंकि इसके बाद कुछ और इंपोर्टेंट काम करने है यहां पर आईए मैं बताता ये देखिए कपड़ा लेके अब ये जो आलू है यहां रखना है और कपड़ा ढखके तुकि गरम है ये इसे दबा दिया ये हालत देखिए महाँ से को चप्टा करना है ठीक है जी ये ये चप्टा कर दिया इसी तरह से ये देखिए ये देखिए साथ ये महाशय को भी देख लेते हैं ये देखिए क्या बात है मुझे इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल यही चाहिए इसे कर लेता हूं बंद इसको मैं अभी ऐसे रखने देता हूं ये आलू दुबारा फ्राय करने में तो तेल काफी गरम बिल्कुल ध्यान से इनको डाल लेते हैं बिल्कुल ध्यान से ध्यान भरके हैं जब भी फ्राय करते हैं कुछ चीजें तो बिल्कुल ध्यान रखके हैं ठीक है ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं अभी आहाहा बिल्कुल क्रंची अब इनको मैं निकाल लेता हूं ये देखिए क्रंची क्रिस्पी बिल्कुल मज़ेदार साथी साथ ये जो चट्नी बनाई थी आहां ये देखिए आपने कभी देखा कभी हलवाई की दुकान में आसमान से चट्नी डालते हूँ जब भी उनको चट्नी डालनी हुई चार से बांच बड़े चम्मा चट्नी ठीक है जी डाल ली आपन को मिला लें आए क्या बात है इनको मेरे मुह में तो पानी आ रहा है लेकिन मैं इसको फिनिश कर लेता हूँ और ये देखिये जान बना रहे हैं और डिजिशनल तरीख से ना सर्व करें तो मजा नहीं आता ये दखिए देखिये क्या बात है ये और फाइनिली अचा ये लिजिए थोड़ी सी और रंगत थोड़ा सा चाट मसाला उपर और आहा हा ओजी नुकड में जाके क्यों खाएंगे घर पे उलाएं महमानों को और चाट खाएं ओजी मसा ही कुछ और है और सर्फ करें दोनों में ठीक है ना आप पहले तो इंग्र इंग्रेडियंट्स नोट करें आप भी पीछे ना रहें आप भी इंग्रेडियंट्स नोट करें और देखें इसका रीकाब चटपटा आलू चाट सामगरी चार आलू छीले और मोटे टुकडों में कटे हुए तलने के लिए तेल एक कप शकर दो बड़े चमबच आमचूर पावडर एक बड़ा चमबच कश्मेरी लाल मिर्च पावडर एक छोटा चमबच जीरा पावडर एक छोटा चमबच काला रख दीजिए कड़ाई में तेल गरम कर लीजिए चटनी बनाने के लिए एक नॉन्स्टिक पैन में शक्कर और डेर कप पानी मिलाकर उबाल लीजिए थोड़े थोड़े आलू के टुकडे तेल में आधे पकने तक तल लीजिए टिशू पेपर पर निकाल लीजिए शकर आलू का हर एक टुकड़ा कपड़े में थोड़ा दबा दीजिए तेल दुबारा घरम कर लीजिए आलू के टुकडे सुनहरे होने तक तल लीजिए तिशू पेपर पर निकाल लीजिए आलू के टुकड़ों को एक बावल में निकाल लीजिए अब इसमें चार से पांच ब हुआ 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 हुआ